लाइफ में कोई भी काम करने से पहले हमें वो काम सीखना पड़ता है। कोई भी इंसान, जब भी कोई सक्सेसफुल इंसान, कोई भी, चाहे वो यूट्यूबर हो, चाहे वो इंस्टाग्राम पे इन्फ्लुएंसर हो, या फिर ऑनलाइन मार्केट में डिजिटल मार्केटर हो, या फिर गूगल एड्स मार्केटर हो, या फिर डिजिटल मार्केटर, एफिलिएट मार्केटर, कुछ भी हो, हर एक इंसान ज़ीरो से ही स्टार्ट करता है।
हम्म।
ज़ीरो से स्टार्ट करके वो ऊंचाई पे जाता है। क्यों? क्योंकि वो अपने लक्ष्य को छोड़ता नहीं है।
हाँ।
अगर वो एक चीज़ में घुस जाता है तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देता है, तब जाके वो अच्छी अर्निंग और अपने घर को सपोर्ट कर पाता है और ड्रीम्स अपनी जो उसकी ड्रीम्स हैं उसको कंप्लीट कर पाता है।
हम्म।
कोई भी इंसान को पैसा क्यों चाहिए? उसकी जो ड्रीम्स हैं कंप्लीट करने के लिए। किसी इंसान की ड्रीम होती है कि उनको अपनी फैमिली को एक अच्छी लाइफस्टाइल देना है, अपनी फैमिली को एक अच्छी ज़िंदगी देना है, कि है ना, एक अपनी फैमिली को एक अच्छी ज़िंदगी देना है।
हम्म।
कुछ लोगों की होती है मुझे ये लेना है, मुझे वो लेना है, वो सबकी अपनी अपनी डिमांड्स होती हैं। बट उसको पूरा करने के लिए आपको क्या कीमत चुकानी पड़ती है? आपको मेहनत करनी पड़ती है, स्मार्ट वर्क करना पड़ता है, मजदूरी वाला काम नहीं, ठीक है।
हाँ।
तो अगर आपको ऐसा स्मार्ट वर्क करना है, सीखना है पहले तो, ठीक है जी, अगर आपको सीखना है, कुछ अच्छा करना है अपनी लाइफ में, अपने सपने पूरे करने हैं, तो आपको अगर सीखने में इंटरेस्ट है, फिर से बोल रहा हूँ मैं, सीखने में इंटरेस्ट है, ट्रेनिंग लेने में इंटरेस्ट है, ऑनलाइन मार्केट में घुसने में इंटरेस्ट है, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट करो, आपको सारी जानकारी मिलेगी ऑनलाइन वर्क के रिगार्डिंग जो मैं करता हूँ काम।
हम्म। बिल्कुल।
एंड अगर आपको अच्छा लगेगा तो स्टार्ट करेंगे।
आज का वीडियो बहुत
बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। Quran class 64 Surat An-NISAA and Ayat number 11 to Ayat नंबर 14। आज बहुत ही ज़्यादा डीप में वो I think हकूक़ के बारे में बताने वाले हैं। uh, तो देखते हैं कि आज हमें क्या क्या पता चलेगा, बट बहुत इंटरेस्टिंग यह Quran class है।
बहुत।
I swear भाई, सूरतुल An-NISA में जो जो चीज़ें बताई हैं उन्होंने हकूक़ के बारे में, चाहे वो यतीमों का हकूक़ हो या फिर वो बेटों का हकूक़ हो, बेटियों का हकूक़ हो, माँ बाप का हकूक़ हो, या फिर आ, किसी का भी हकूक़ हो, वो बहुत बेहतरीन तरीके से बताया।
हम्म।
हाँ।
तो देखते हैं आज हमें क्या क्या पता चलेगा। तो let's start this video.
अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार।
अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस।
बिरहमतिका अस्तगीथ।
वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आमीन।
आमीन।
अल्हम्दुलिल्लाह, आज 24 जनवरी 2021 को Quran class नंबर 64 में हम इंशाअल्लाह ताला Surat An-NISAA की उन आयात को कवर करेंगे जिनका ताल्लुक इस्लाम के कानून विरासत के साथ है। आयत नंबर 11 और 12 स्पेसिफिकली और दो उसके साथ जुड़ी हुई हैं और एक एंड में। Surat An-NISAA की आयत नंबर 11 और 12 और उसके साथ मुल्हिका 13 और 14 और बिल्कुल आखिर में जाके आखिरी आयत 176 जो कलाला से मुतल्लिक है, उसको डिस्कस करने से पहले तमहीदन मैं कुछ, अ, डिस्कशन करना चाहूँगा ताकि आपको इन चीज़ों की समझ आसानी के साथ आ जाए। Surat An-NISAA की जो ये आयात हैं, इन्होंने इस्लाम में जो कानून विरासत है उसको बयान किया है और ये आयात नासिख हैं सूरतुल बकरा की आयत नंबर 180, 180, 181 और 182। कंसेक्टिव तीन आयात सूरतुल बकरा में आई हैं, जिसमें पहले हुक्म ये नाजिल हुआ था कि हर मुसलमान पे ये फ़र्ज़ है कि उसने मरने से पहले अपने करीबी रिश्तेदारों के लिए अपनी मालो दौलत में कोई वसीयत लिखवा देनी है।
वो सूरतुल बकरा की आयत नंबर 180 में आता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुतिबा अलैकुम इज़ा हदरा अहदकुमुल मौत, तुम पर यह फ़र्ज़ किया गया है कि जब कभी भी कोई शख्स मौत के दहाने पर पहुंच जाए, उसे मौत आ जाए, यानी करीबुल मर्ग हो, इन तरका खैरनिल वसियतु लिल वालिदैनी वल अक़रबीन, कि वो अगर कोई तरका, कोई मालो दौलत छोड़कर जा रहा है तो उसमें वसीयत कर दे अपने माँ बाप और करीबी रिश्तेदारों के लिए, यानी बीवी बच्चों के लिए, बिल मारूफ, मारूफ तरीके के ऊपर, हक्कन अलल मुत्तकीन, ये अल्लाह की तरफ से एक हक है, ये फ़र्ज़ किया गया है मोमिनीन के ऊपर, मुत्तकीन के ऊपर कि वो ये करेंगे। फमन बद्दलहु बाद मा समिअहु, और उसके मरने के बाद जो कोई उसकी वसीयत को बदल देगा, फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूना, तो उसका गुनाह उन लोगों पर होगा जिन्होंने उसके मरने के बाद उसकी वसीयत को बदल दिया। यानी उसने वसीयत की कि इतना माल मेरे माँ बाप को मिले और बाद में उसकी औलाद में से कोई काबिज होकर माँ बाप को महरूम कर दे, तो गुनाह जो है वो उन लोगों पे होगा, उस मैयत के ऊपर कोई गुनाह नहीं है।
हम्म, सही बात है।
इन अल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला है, इल्म वाला है, एक एक चीज़ नोट कर रहा है, जिसकी जो गलती है उसको उस पर सजा दी जाएगी। फमन खाफ़ मिन मूसिन जनफन औ इस्मन, हाँ अगर किसी को खदशा हो इस मामले में कि जो मरने वाला है उसने किसी के साथ ज़्यादती कर दी है, किसी बेटे से या बेटी से वो नाराज़ था, उसको उसने आक कर दिया है, तो इस्लाम में तो आप आक नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते।
फ़अस्लह बैनहुम फला इस्मा अलैहि, तो आपस में सुलह सफाई के साथ कोई हिस्सा मुकर्रर कर रहे हो तो इस पे कोई गुनाह नहीं है, यानी तुम मरे हुए बंदे की वसीयत बदल भी सकते हो अगर वो किसी के साथ ज़्यादती करके मरा है।
अच्छा, ओके।
इन अल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, मेहरबान है। <clears throat> तो ये जो आयात थी ना, इनमें हुक्म था कि मरने से पहले वसीयत करनी है,
हम्म,
और देख लें इसमें माँ बाप का और करीबी रिश्तेदारों का जिक्र आया।
सही बात है।
लेकिन ये सूरतुल बकरा है जो शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ब्लू प्रिंट और इब्तदाई खाका है, और शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फाइनल अहकाम हैं वो Surat An-NISAA और सूरतुल माइदा में है।
हम्म,
अब हम पढ़ रहे हैं Surat An-NISAA, तो इसमें ये जो आयात हैं, सूरह निसा की आयत नंबर 11 और 12 और फिर आखिरी आयत 176, इन आयात ने सूरतुल बकरा की उन तीन आयात को मनसूख कर दिया। ये नासिख हैं। वो अक्सर उलमा कह रहे होते हैं जी नासिख और मनसूख का इल्म पता होना चाहिए।
बमुश्किल पांच Quran में आयात हैं जो मनसूख हुई हैं और उनकी नासिख आयात Quran में मौजूद हैं। तो आलमोस्ट साढ़े छह हजार के करीब आयात हैं। उनसे लोगों को दूर करने के लिए उन पांच मकामात की लोग मिसाल देते हैं और इनसे भी ज़रा पूछ लें कौन सी हैं, तो अक्सर उलमा को भी नहीं पता होती। इस पे मेरी अलग से भी वीडियो रिकॉर्ड मौजूद है, नासिख व मनसूख Quran के अंदर, अहादीस में भी होता है। तो ये आयात जो हैं उसको मनसूख करने वाली हैं, क्योंकि इन आयात में Surat An-NISAA के अंदर अल्लाह ताला ने खुद ही हिस्सा मुकर्रर कर दिया कि ऑटोमेटिकली जो बंदा मरेगा ना, उसके माँ बाप को इतना हिस्सा मिलेगा, उसकी बीवियों को इतना हिस्सा मिलेगा, उसकी औलाद को इतना हिस्सा मिलेगा, और अगर औलाद नरीना नहीं है तो फिर उसके बहन भाइयों को इतना हिस्सा मिलेगा, और अगर कलाला है तो फिर उसके बहन भाइयों को इतना हिस्सा मिलेगा। वो सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने खुद डिफाइन कर दी, इसलिए वो आयात मनसूख हो गई। तो वसीयत करना अब लाजमी नहीं है। हाँ, ऑप्शनल है, कोई कर सकता है, लेकिन वो वसीयत फिर वारिस के लिए नहीं कर सकता, क्योंकि वारिस का हिस्सा अल्लाह ने Quran में रख दिया, मैं बाद में बता दूंगा उससे रिलेटेड हदीस भी। तो कानून विरासत जो है इस्लाम का, इसको अहादीस की टर्मिनोलॉजी में कहते हैं किताबुल फ़राइज़, या अरबी में किताबुल फ़राइद, ज़ाद है। जिस तरह हम तहारत से जो मुतल्लिक अहादीस हैं वो किताबुत तहारा होती है, रोज़ों से मुतल्लिक अहादीस किताबुस सियाम या किताबुस सौम में होती हैं। इसी तरीके से तकदीर से मुतल्लिक जो अहादीस हैं वो किताबुल कद्र में होती हैं, यानी ये चैप्टर्स के नाम है। ख्वाबों से मुतल्लिक किताबुर रुया के अंदर होती हैं। इस तरह जो विरासत के कवानीन की जो अहादीस है ना, इसके लिए जो मुहद्दिसीन ने टर्म डिवाइस की है वो है किताबुल फ़राइज़, और अरबी में होगा ज़ाद पढ़ेंगे किताबुल फ़राइद। तो किताबुल फ़राइद जो है ये चैप्टर्स हैं बाकायदा अहादीस की किताबों में। और अगर आपको कंबाइंड फॉर्म में वो अहादीस चाहिए तो आप मिशकातुल मसाबीह की दूसरी जिल्द के अंदर 39 अहादीस इससे मुतालिक हैं। इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 3041 से लेकर 3079 तक किताबुल फ़राइद चैप्टर में। इससे पीछे भी दो तीन चैप्टर हैं हदिया और हिब्बा से रिलेटेड, वो भी आप मिलाएं तो ये आलमोस्ट साठ सत्तर के करीब अहादीस सारी जो मेन स्ट्रीम की किताबों की आपको मिशकात में मिल जाएंगी। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि मिशकात शरीफ आप ज़रूर अपने पास रखें। इसका पीडीएफ आप फ्री डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट अहले सुन्नत पाक डॉट कॉम से।
और अगर आपने डाक में ये मंगवानी है तो हमारी एकेडमी का नंबर सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक आलमोस्ट खुला होता है। बीच में नमाज़ों का वक्फा है, बाज़ औक़ात नंबर बिजी भी रहता है, इतनी ज़्यादा कॉल्स आ रही होती हैं। तो नो प्रॉफिट नो लॉस के ऊपर टीसीएस आपके घर हम सिर्फ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में करवा देंगे। और ये तीन जिल्दें हैं, आलमोस्ट आठ नौ सौ सफ़ों की एक जिल्द है। एक जिल्द की फोटोकॉपी दो हज़ार में नहीं हो सकती, और हम तीनों जिल्दें एकेडमी से आके लें तो दो हज़ार की, और डाक में मंगवाएं तो पच्चीस सौ की, क्योंकि हमने टीसीएस करवाना होता है। तो नो प्रॉफिट नो लॉस के ऊपर हम दे रहे होते हैं ताकि लोग किताबों के साथ शगफ रखें। तो इसे मैंने डिक्लेयर किया है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस, बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, निसाई, इब्न माजा, इसके अलावा भी आलमोस्ट कुल तेरह किताबों के नोट्स हैं अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की मिशकातुल मसाबी के अंदर। यूट्यूब पे मेरी एक वीडियो भी है इंट्रोडक्शन ऑफ मिशकात, वो आप देख ले तो मैंने काफ़ी तफसील से इस पे गुफ्तगू की है। तो ये मिशकात अगर आपके पास आ गई तो आलमोस्ट तमाम टॉपिक्स पे मेजॉरिटी अहदीस आपके पास एक जगह पे आएंगी। और ये बहुत बड़ी खिदमत है। आज से आलमोस्ट सात सौ साल पहले इमाम वलीउद्दीन तबरेज़ी अल-मुतवफ़ा सेवन फोर्टी एट हिजरी, अब ये चल रहा है फोर्टीन फोर्टी टू हिजरी, तो आलमोस्ट आठ से सात सौ साल पहले उन्होंने ये किताब लिखी है। पूरी दुनिया के अंदर ये अहले सुन्नत के मदारिस के अंदर तमाम मकातब फ़िक्र जितने हैं उनमें पढ़ाई जाती है। तो इसके अंदर आपको किताबुल फ़राइज़ चैप्टर में वो सारी अहादीस मिल जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। कानून विरासत के कॉन्टेक्स्ट में तीन टर्मिनोलॉजीज, तीन इस्तलाहात को आप समझ लें। नंबर वन है हदिया, या उसे हिब्बा भी कहते हैं, उसे अता भी कहते हैं, उसे उर्दू में तोहफा भी कहते हैं। दूसरी टर्म है वसीयत। वसीयत यह है कि कोई शख्स ये कहे कि मेरे मरने के बाद ये फलां को मिल जाए। हिब्बा यह है कि वो अपनी जिंदगी में किसी को गिफ्ट कर दे। और तीसरी टर्म है विरासत। विरासत यह है कि ऑटोमेटिकली मरने के बाद जिन जिन का हिस्सा उस दौलत में बनता है वो उनको मिल जाएगा। तो ये तीनों टर्म्स अलग से हैं। हिब्बा या जिसे हदिया भी कहते हैं या गिफ्ट, वसीयत यानी मेरे मरने के बाद, गिफ्ट है अपनी जिंदगी में अपने हाथों से, वसीयत मेरे मरने के बाद फलां को मिले, जिंदगी में मैं ही मालिक हूं, और विरासत ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाएगी मरने के बाद जिसका जो जो हिस्सा है। अब आ जाए इसमें पहली टर्म जो है हदिया। हदिया और गिफ्ट, ये आप अपनी जिंदगी में अपने करीबी रिश्तेदारों को भी कर सकते हैं, किसी एनजीओ को भी कर सकते हैं, किसी मदरसे को भी कर सकते हैं।
लेकिन औलाद में जब करेंगे तो आपने इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, और इसमें मर्द औरत की तफरीक भी नहीं होगी, लड़की है या लड़का बराबर का हिस्सा होगा। इस कॉन्टेक्स्ट में हदीस है सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर, सैयदना नुअमान इब्न बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मेरे वालिद मुझे नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में ले गए और अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मैंने ये अपना जो बच्चा है इसको एक ग़ुलाम हिब्बा किया है, हदिया दिया है, तोहफ़ा दिया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला सवाल यही किया कि क्या तुमने अपनी बाकी औलाद को भी एक एक ग़ुलाम गिफ्ट किया है? तो उन्होंने कहा नहीं। तो आपने फरमाया क्या तुम ये ख्वाहिश रखते हो कि तुम्हारी बाकी औलाद भी तुम्हारे साथ हुस्न सलूक करे जिस तरह ये करता है? उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह जी, अपने आग लेने के लिए तो हर कोई बंदा ही तैयार होता है। तो आपने फरमाया कि फिर तुम बाकी औलाद को भी एक एक गुलाम गिफ्ट करो या फिर इससे भी वापस ले लो। और मुस्लिम शरीफ में तो यहां तक अल्फाज हैं कि उन्होंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको गवाह करता हूं कि मैंने अपने इस लायक फायक बच्चे को एक गुलाम गिफ्ट कर दिया है।
So guys, this was our reaction on Quran class 64 and बहुत बेहतरीन तरीके से उन्होंने बताया। एंड अभी वो तीन चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं, which is one is तोहफ़ा। तोहफ़ा कैसे और कैसे देना चाहिए अपनी औलाद को, उन्होंने बिल्कुल सही तरीके से बताया। मतलब मर्द और औरत में भी फ़र्क नहीं होना चाहिए, ना ही औलादों में फ़र्क होना चाहिए कि वो सबसे ज़्यादा मेरा करीबी है, उसको ज़्यादा अच्छे से और बाकी नहीं है।
इक्वल होना चाहिए।
Equal, it it should be equally distributed. And then फिर विरासत के बारे में बताएंगे और उसके बाद वसीयत के बारे में बताएंगे, तो ये दोनों चीज़ों के बारे में भी बताएंगे। तो इंशाल्लाह ज़रूर कल हम लेके आएंगे आपके लिए वीडियो, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। So guys, thank you so much, bye bye, take care, see you.